Hello dear students, I am Bhavesh sir and I welcome you all on my online teaching platform MET classes. So students, इस लेक्चर में हम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम और कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि इस साल NTSE exam में आए हैं, ठीक है। तो हम उनका डिटेल डिस्कशन भी करेंगे कि किस तरह से आपको आंसर करना है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि if a work, force and time are represented by A, B and C, तो ए से तो यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये ए से रिप्रेजेंट कर रहे हैं वर्क को, ठीक है। बी से रिप्रेजेंट किया हुआ है यहाँ पर फोर्स को, और सी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं टाइम को, ठीक है। तो ए से रिप्रेजेंट किया है वर्क को, बी से फोर्स को, सी से टाइम को। तो वर्क जो होता है, वर्क जो फिजिकल क्वांटिटी है, वर्क की जो एसआई यूनिट है, वर्क की जो एसआई यूनिट होती है वो होती है जूल, ठीक है। वर्क की जो एसआई यूनिट होती है जूल होती है, उसको हम क्या लिख सकते हैं, न्यूटन इंटू मीटर भी लिख सकते हैं, ठीक है। पहली बात तो ये हो गई। फिर जो फोर्स है, फोर्स की एसआई यूनिट, फोर्स की एसआई यूनिट क्या होती है, तो फोर्स की एसआई यूनिट होगी आपके पास न्यूटन। आगे देखते हैं टाइम, तो टाइम की एसआई यूनिट, तो टाइम की एसआई यूनिट होती है सेकंड, ठीक है। आगे कह रहे हैं respectively then the term A by B C will represent, तो ए बाय बी सी किसको रिप्रेजेंट करेगी, तो हम यहाँ लिखते हैं ए जो है आपका A divide by B C, ठीक है। तो ये तो फिजिकल क्वांटिटी है। अब इस फिजिकल क्वांटिटी की अगर मैं एसआई यूनिट लिखना चाहूँ कि SI unit of, SI unit of this physical quantity, तो SI unit of this physical quantity में ए की यूनिट क्या हो गई, ए की यूनिट हो गई आपके न्यूटन इंटू मीटर, ठीक है, डिवाइड बाय बी, बी की यूनिट देखो, बी की यूनिट क्या हुई न्यूटन, ठीक है, और सी की यूनिट है सेकेंड, तो न्यूटन से न्यूटन कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा मीटर अपॉन, यहाँ पर आपके पास आ जाएगा मीटर डिवाइड बाय सेकेंड, ठीक है। It means क्या हुआ कि ये जो ए बाय बी सी जो फिजिकल क्वांटिटी रिप्रेजेंट हो रही है, इसकी जो एसआई यूनिट है वो क्या आ रही है, मीटर अपॉन सेकंड। और मीटर अपॉन सेकंड आप जानते हैं मीटर अपॉन सेकंड किस फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट है, वेलोसिटी की। किसकी यूनिट है, वेलोसिटी की। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा आपका वो कितना आ जाएगा, velocity is a correct answer, ठीक है। समझ में आया क्या कर रहा है आपने कि ए जो है, ए किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वर्क को, बी को किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फोर्स को, सी रिप्रेजेंट कर रहा है टाइम को। तो वर्क की जो एसआई यूनिट होती है वो होती है जूल, जूल होता है न्यूटन इंटू मीटर। फोर्स की जो एसआई यूनिट होती है वो न्यूटन होती है, और टाइम की जो एसआई यूनिट होती है वो सेकंड होती है। तो अब जो फिजिकल क्वांटिटी उन्होंने दी है वो दी है ए बाय बी सी, तो ए बाय बी सी की एसआई यूनिट निकाल लो आप, तो आपने वैल्यू रखी, सॉल्व करा तो क्या है मीटर अपॉन सेकंड। अब मीटर अपॉन सेकंड किस फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट है, वेलोसिटी की। तो यहाँ से आपका करेक्ट आंसर क्या आ गया, वेलोसिटी, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
तो here is the next question. इसमें दिया हुआ है the initial velocity of a particle is 10 metre per second. तो u दिया हुआ है आपको, इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। आगे देखते हैं, it is moving with an acceleration of 4 metre per second square. तो एक्सेलरेशन दिया हुआ है इसका बॉडी का आपको 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। Now the distance covered by the particle after 2 second, तो टाइम इंटरवल आपको इसमें गिवन है 2 सेकेंड। तो बहुत इजी है, ये आपको इक्वेशन ऑफ motion लगानी है बस। इक्वेशन ऑफ motion क्या होता है, S is equal to U T plus half A T square, ये आपकी इक्वेशन ऑफ motion है। इसमें डिस्टेंस पूछिए आपसे, डिस्टेंस कवर्ड वो आ जाएगी, यू की वैल्यू कितनी गिवन है 10, टी की वैल्यू कितनी गिवन है 2 प्लस हाफ एक्सेलरेशन है 4 एंड टी का स्क्वायर मीन्स 2 का स्क्वायर, तो टू टू ज़ा फोर, तो ये हो गया यहाँ से टेन टू ज़ा ट्वेंटी प्लस, ठीक है, टेन टू ज़ा ट्वेंटी ये आ गया, और यहाँ से टू टू ज़ा फोर और फोर टू ज़ा एट, तो ये आ जाएगा आपके पास 28 मीटर। तो वेरी सिंपल क्वेश्चंस, तो बहुत आसान है सॉल्यूशन करना। आपको गिवन वैल्यूज़ लिखो सबसे पहले, और गिवन वैल्यूज़ लिखने के बाद आप देख लो कौन सी इक्वेशन ऑफ motion उस पर अप्लाई हो रही है, वो इक्वेशन ऑफ motion आप अप्लाई करें तो आपका आंसर आ रहा है इसमें 28 मीटर। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आ जाएगा 28 मीटर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या हुआ है, next question unit of universal gravitational constant. तो देखो सबसे पहले आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, बहुत इस तरीके के जो भी क्वेश्चन बने सबसे पहले आप लिखो फॉर्मूला। तो फॉर्मूला होता है F is equal to G M one M two divide by R square, ठीक है। इसमें क्या होता है, एम वन जैसे ये बॉडी है, एम वन मास की बॉडी है, दूसरी एम टू मास की बॉडी है, और इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, आर है, ठीक है। तो जो ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला है वो क्या होगा, F is equal to G M one M two upon R square. इसमें जो जी है वो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, तो इसको हम जी इक्वेशन को थोड़ा सेट करते हैं तो ये F into R square divide by कितना आ जाएगा, यहाँ से M one into M two आ जाएगा। अब आपसे इन्होंने पूछी है यूनिट, तो आपके लिखोगे कि भाई S I unit, S I unit of G, तो S I unit of G is equal to क्या हो जाएगा, S I unit of this quantity, S I unit of ये जो क्वांटिटी है आपके राइट साइड में, यहाँ पर क्या क्वांटिटी है, F into R square divide by M one into M two, ठीक है। तो एस आई यूनिट फोर्स की देखो एस आई यूनिट क्या होती है, न्यूटन होती है। आर क्या है, इनकी डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस की हो जाएगी मीटर, तो मीटर का स्क्वायर हो जाएगा। और ये मा-, मास है एम वन और एम टू, तो किलोग्राम इंटू किलोग्राम क्या हो जाएगा, किलोग्राम स्क्वायर हो जाएगा। तो आप चेक कर लें यहाँ पर newton into metre square divide by kilogram square, तो newton into metre square divide by kilogram square ये दे रखा है आपको, तो इसमें जो आंसर बनेगा वो सेकंड आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, if the speed of wave is 350 metre per second, तो स्पीड दे रखी है आपको v is equal to दे रखा है 350 मीटर अपॉन सेकेंड, ठीक है, and its wavelength is 100 centimetre. तो वेवलेंथ देखो लैम्डा दे रखा है आपको 100 सेंटीमीटर। अब न्यूमेरिकल जब भी आप सॉल्व करो तो एसआई यूनिट्स लेनी है आपको, तो यहाँ पर सेंटीमीटर को किसमें बदलोगे आप, मीटर में आपको चेंज करना है, तो ये 100 और सेंटीमीटर में देखो बहुत ईजी है, अगर आपको दिक्कत है 1 मीटर इज इक्वल टू क्या होता है 100 सेंटीमीटर होता है, तो यहाँ से आप 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू निकालोगे तो क्या आएगा 1 अपॉन हंड्रेड मीटर आएगा। तो इस तरह से आप कन्वर्ट कर लिया करो, कभी दिक्कत हो आपको। तो यहाँ से आप लिख दो 1 सेंटीमीटर की जगह क्या लिख दो 1 अपॉन हंड्रेड मीटर लिख दो, इसको कैंसिल कर लो, तो यहाँ से वेवलेंथ आपकी आ गई 1 मीटर आ गई। आगे इन्होंने पूछा है then the frequency of the wave, तो आपको रिलेशन आना चाहिए, ठीक है, आपको रिलेशन आना चाहिए। जो रिलेशन होता है वो कहता है v is equal to N lambda, ठीक है, एन यहाँ पर क्या है फ्रीक्वेंसी है, तो एन इज इक्वल टू कितना आ जाएगा v बाय लेमडा आ जाएगा। V देखो आपको वेलोसिटी कितना दिया हुआ है यहाँ पर 350 दिया हुआ है, लेमडा कितना निकाला आपने 1 निकाला, तो आंसर कितना आ जाएगा आपके पास 350, ठीक है। अब यहाँ से देख लो वेलोसिटी की यूनिट क्या होती है, मीटर अपॉन सेकंड होती है। वेवलेंथ किस में लिया आपने, मीटर में लिया, इससे कैंसिल कर लो, तो इसकी यूनिट क्या आएगी 1 अपॉन सेकंड आ जाएगी, जिसको कि हम हर्ट्ज भी कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपके पास फ्रिक्वेंसी कितनी आ रही है यहाँ पर देखो 350, ठीक है, तो 350 हर्ट्ज देख लो आप, इसमें आंसर का है क्या ऑप्शन आपका ये रहा, तो 350 हर्ट्ज आपका आंसर बन जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है the wave having compression and rarefaction is known as. तो कंप्रेशन और रेरिफेक्शन किसमें होता है आपके लॉन्गिट्यूडनल वेव्स में, ठीक है। कंप्रेशन और रेरिफेक्शन किन में होता है, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स में। लॉन्गिट्यूडनल वेव्स क्या होती हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स में जो पार्टिकल्स होते हैं, जैसे ये पार्टिकल्स हैं, तो पार्टिकल्स जो होते हैं जो अलोंग द वेव प्रोपगेशन, जैसे मान लो ये वेव प्रोपगेशन के डायरेक्शन है, तो अलोंग द वेव प्रोपगेशन जो होते हैं वो वाइब्रेट करते हैं इसके एक्सिस पर, इस तरह से, इस तरह से करते हैं, ठीक है, अलोंग द दिस एक्सिस, ठीक है। तो ये जो वेव्स होती हैं इनको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव्स, और इनमें क्या होता है कंप्रेशन एंड रेरिफेक्शन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दे रखा है, the focal length of a lens is 25 centimetre in dioptre power of lens. तो देखो पावर ऑफ लेंस जो होता है वो होता है one upon F focal length. अब इसमें ध्यान रखना है कि अगर आपको ये एफ सेंटीमीटर में दे रखा है तो यहाँ पर आपको हंड्रेड करना है, तो आपका जो आंसर है वो किसमें आएगा, डायोप्टर में आएगा, ठीक है। और यही formula P is equal to one upon F आप लगाएँ, अगर एफ आपके पास मीटर में है तो ये आंसर आपका डायोप्टर में आएगा। अभी यहाँ पर आपको 25 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो सेंटीमीटर में दिया हुआ है तो ये 100 आ जाएगा, इधर ये 25 एज इट इज़ रख दो तो आंसर आपका डायोप्टर में आएगा। फोर टाइम्स आप कैंसिल कर लो तो आपका आंसर क्या बनेगा यहाँ से, फोर डायोप्टर, ठीक है। तो फोर डायोप्टर मतलब थर्ड ऑप्शन आपका सही है, यहाँ पर फोर डायोप्टर आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। In the given ray diagram correct relation for Snell's law. तो स्नेल्स लॉ की बात कर लेते हैं अपन सबसे पहले तो। तो स्नेल्स लॉ में क्या होता है कि sine I upon sine R जो रेशियो होता है, sine I upon sine I upon sine R का जो रेशियो है ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ये हमारा स्नेल्स लॉ है। पर अब ये ध्यान रखना है आपको कि जो आई है, जो आई है यहाँ पर इंसिडेंट एंगल या आर जो है रिफ्रेक्टेड एंगल, ये एंगल आपको लेने होते हैं नॉर्मल से। तो नॉर्मल से लेने होते हैं तो मतलब यहाँ पर ये वाला जो है आपका, वन सेकेंड, ये जो एंगल है, ये वाला एंगल, ये आपका इंसिडेंट एंगल बनेगा यहाँ पर तो। और इसी तरीके से ये नॉर्मल से ये वाला एंगल ये बनेगा रिफ्रैक्टेड एंगल, ठीक है। तो आप ध्यान से देखो इंसिडेंट एंगल अगर यहाँ पर ले, ये एंगल ए दे रखा है, ये पूरा कंप्लीट 90 है, ठीक है। तो I is equal to कितना आ जाएगा आपके पास, 90 माइनस ए आ जाएगा यहाँ से। ऐसे ही आर की बात करें रिफ्रैक्टेड एंगल की, तो ये कंप्लीट पूरा 90 है, बी हटाना है अपन को, तो आर इज इक्वल टू कितना जाएगा, 90 माइनस बी आ जाएगा। तो यहाँ से आई की वैल्यू तो आपको कितना रखना है, आई इज इक्वल टू आपको रखना है 90 माइनस ए, ठीक है। और आर कितना रखना है यहाँ पर, आर रखना है साइन 90 माइनस 90 माइनस बी, ठीक है। और ये जो रेशियो है ये क्या होगा आपका, कांस्टेंट होगा, कांस्टेंट। तो आप देख लें इसमें कौन सा ऑप्शन है आपका सही, तो थर्ड ऑप्शन आपका सही है, 90 minus A divide by 90 minus B और इज इक्वल टू कांस्टेंट, ठीक है। तो आप ध्यान रखें कि इंसिडेंट एंगल क्या होता है, जो इंसिडेंट रे होती है, इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ जो बनाती है उसको बोलते हैं इंसिडेंट एंगल। और इसी तरीके इसी तरीके से जो रिफ्रैक्टेड रे है, रिफ्रैक्टेड रे नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाती है उसको बोलते हैं रिफ्रैक्टेड एंगल। तो आपको इस तरह से डिटरमाइन करना है। आपका जो सही ऑप्शन है इसमें वो होगा थर्ड, थर्ड इसमें करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इजी है, आपको दिया हुआ है which term does not represent electric power. तो सबसे पहले इलेक्ट्रिक पावर का फॉर्मूला देख लेते हैं। तो इलेक्ट्रिक पावर का फॉर्मूला होता है P is equal to V I, और इसी को ही आप अलग अलग फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे V is equal to I R में कर देता हूँ, तो V is equal to I R अगर मैं रख दूँ यहाँ पर तो ये फॉर्मूला बन जाएगा मेरा आई स्क्वायर आर, ठीक है। इसी तरह से इसी फॉर्मूले में I is equal to V by R रख दूँ इधर, तो I is equal to V by R रखो आप, तो ये हो जाएगा आपके पास वी स्क्वायर बाय आर, ठीक है। तो ये तीन तरह से आप इलेक्ट्रिक पावर के फॉर्मूले लिख सकते हो, वी आई की टर्म में, I R की टर्म में और वी आर की टर्म में, ठीक है। अब देख लो P is equal to V upon I, P is equal to V upon I होता है क्या, P is equal to तो वी आई लिखा हुआ है, ठीक है। P is equal to V I correct है, P is equal to I square R correct है, P is equal to V square by R correct है, तो गलत कौन सा है इसमें से, ये वाला फर्स्ट वाला जो है इसमें रॉन्ग है, जो कि अपना करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। तो इजी सा था क्वेश्चन ये, इसमें तो कुछ था ही नहीं। आगे देखते हैं तो हमें कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन दिया हुआ है आगे जाके। तो कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन है, सिक्स वोल्ट की सप्लाई लगी हुई है इसमें, one ohm, three ohm, three ohm, three ohm और ये वन ओम लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो क्या करना है हमको, सबसे पहले इसको सॉल्व कर लेंगे हम, यहाँ जो ये कॉम्बिनेशन बना हुआ है, ठीक है। तो इस कॉम्बिनेशन को सॉल्व करते हैं तो देखो ये सारे जो है किस, ये जो कॉम्बिनेशन है कौन सा है, पैरेलल कॉम्बिनेशन है, तो इसका इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं, ठीक है। तो इसका इक्विवेलेंट निकालने के लिए जैसे ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को मैं P कर देता हूँ और इस पॉइंट को मैं Q कर देता हूँ, ठीक है। तो P और Q के बीच में हम निकाल रहे हैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। तो फॉर्मूला पैरेलल के लिए क्या लगेगा, one upon R P Q, ठीक है, और वन अपॉन आर वन मतलब three plus one upon R two three plus one upon R three, ये भी थ्री है, थ्री थ्री के है, ठीक है। तो इनको सॉल्व करेंगे हम, तो सॉल्व करोगे तो आप क्या जाएगा थ्री बाई थ्री, ये कैंसिल हो जाएगा और आपके पास आ जाएगा वन ओम। तो यानी P और Q के बीच में ये अंश, P और Q के बीच में जो हमारे पास रेजिस्टेंस आया वो रेजिस्टेंस कितना आ रहा है, वन ओम का आ रहा है, ठीक है। तो अब जब हम इस सर्किट को ड्रॉ करेंगे तो इस सर्किट में एक तो वन ओम तो ये लगा ही हुआ है ऑलरेडी, ठीक है, एक ही आपने सॉल्व करा अभी कॉम्बिनेशन को, तो वन ओम यहाँ से आ गया और एक वन ओम और है कॉम्बिनेशन में, ये भी वन ओम हो गया आपका, ठीक है। आगे सर्किट कंप्लीट कर लेता हूँ मैं, ये सप्लाई लगा दी इधर से, सप्लाई लगा के इसको यहाँ कनेक्ट करा, ठीक है। ये आई आपका करंट हो गया, प्लस माइनस सिक्स वोल्ट की सप्लाई हो गई, ठीक है। अब इसको कर देते हैं अपन ये पॉइंट और ये पॉइंट, इसको कर देते हैं ए बी, इसको क्या करते हैं ए बी। तो ए बी क्या रिप्रेजेंट करेगा, टोटल जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है उसका ए बी। तो अब ये तो सीरीज में, सीरीज में है तो one plus one plus one करोगे तो कितना आ जाएगा, थ्री ओम आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन में आपसे पूछा है करंट, तो करंट पूछा है तो देखो V is equal to I R होता है, तो I is equal to V upon R हो जाएगा। V supply कितने की लगा रखी है आपने, सिक्स की, और रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट कितना आया आपका, थ्री आया, तो थ्री टू जा सिक्स कर देना तो कितना आ जाएगा, टू एम्पियर। तो यहाँ से आपका जो आंसर बनेगा जो कितना आ जाएगा, टू एम्पियर। ठीक है, क्लियर है। क्या करा हमने, पहले पी और क्यू के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाला। पैरेलल कॉम्बिनेशन है तो पैरेलल कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन आर, ये one upon R P Q is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three लगा दिया आपने, तो इससे पी और क्यू के बीच का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ गया जो कि वन ओम है। ठीक है, इसके बाद ये ए और बी ले लिया, इस ये इस वाले पॉइंट को, इस वाले पॉइंट को, यहाँ पर हमने इसको ले लिया ए और इसको ले लिया बी, तो ए और बी के बीच में निकालोगे तो टोटल जो है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस वो आ गया आपके पास थ्री ओम। ठीक है, फिर V is equal to I R Ohm's law लगाया हमने, I is equal to क्या होगा, V by are होगा। V क्या है, जो सप्लाई है अपनी वो सिक्स वोल्ट की है, और आर जो है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो ए बी आपने निकाला है पूरे सर्किट का वो रख दिया, तो टू एम्पियर आपका आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से इसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स। तो यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स ध्यान रखना है आपको, यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होती है, वेबर। ठीक है, सिंपल है, डायरेक्ट यहाँ से आंसर कर सकते हो आप। मैग्नेटिक फ्लक्स जो है उसकी यूनिट क्या होती है, वेबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्प्रिंग कांस्टेंट बोला हुआ है इन्होंने यहाँ पर कि spring constant of a spring, तो K is equal to दे रखा है आपको six into ten power three newton upon metre. ठीक है, work done to stretch it ten raise to power minus two metre, तो इसको स्ट्रेच कर रहे हो आप, एक्स लिख देता हूँ मैं, ten raise to power minus two metre. ठीक है, तो तो वर्क डन तो होता क्या है, जब भी आप स्प्रिंग को स्ट्रेच करते हैं, जब भी स्प्रिंग को स्ट्रेच किया जाता है तो हम वर्क डन करते हैं अगेंस्ट द स्प्रिंग फोर्स। ठीक है, we do a work done against a spring force, और वो जो वर्क डन होता है वो स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो जाता है। क्लियर है, बिल्कुल समझ में आया। जब भी आप मीन पोजीशन से स्प्रिंग को कंप्रेस करोगे या एक्सटेंशन करोगे उसका, तो हमें वर्क डन करना पड़ता है अगेंस्ट द स्प्रिंग फोर्स, और वो जो वर्क डन होता है वो स्टोर हो जाता है as a potential energy of a spring. तो पोटेंशियल एनर्जी का आपको यहाँ पर फॉर्मूला लगाना है। पोटेंशियल एनर्जी की जो है स्प्रिंग की उसका फॉर्मूला होता है हाफ के एक्स स्क्वायर। तो वन बाय टू यहाँ रख दो, के की वैल्यू देखो आपको कितनी दे रखी है, six into ten power three K हो गया, और x square means ten raise power minus two का स्क्वायर। ठीक है, तो टू थ्री जा सिक्स, ये कैंसिल करो आप, तो three into ten power three तो ये आ गया, और टू टू ज़ा फोर, ये होगा माइनस फोर, माइनस फोर मतलब थ्री बाय टेन और ये जाएगा पॉइंट थ्री जूल, जूल में आंसर आएगा अपना, ठीक है। तो आंसर यहाँ से देख लो आप कितना बना आपका ज़ीरो पॉइंट थ्री जूल। तो ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखना आप पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप देखें कि दो बॉडीज हैं, एक तो एक यहाँ मास देख लें इसका, इसका मास m दिया हुआ है, इसका मास टू एम दिया हुआ है, ठीक है। तो ये सरफेस से हाइट्स दे रखी हैं इनकी, तो सरफेस से ये तो एच हाइट पर है, ये three by four H height पर है, ठीक है। तो इनके पास जो एनर्जी होगी वो कौन सी होगी, potential energy because of the position. तो पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है, जैसे हम बात करें कि भाई ए वाले का पोटेंशियल एनर्जी, तो पहले तो मैं फॉर्मूला बता दूं पोटेंशियल एनर्जी का। पोटेंशियल एनर्जी या ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी जो है उसका फॉर्मूला होता है एम जी एच। तो फर्स्ट वाले के लिए बात करें तो फर्स्ट वाले का मास एम हो गया, जी हो गया और हाइट कितनी है उसकी एच है। सेकंड वाले के लिए बात करें तो उसका मास कितना है, टू एम है और ये जी है और हाइट कितनी है उसकी थ्री बाय फोर एच है, ठीक है। ये रेशो कह रहे हैं ए और बी का रेशो बता दो, हम कर लेते हैं भाई U A divide by U B. U A देख लो कितना है आपका एम जी एच है, ठीक है। यू बी देख लो आप कितना है, सॉरी यहाँ पर यू बी कर लेना आप, ठीक है। यू बी लिखते हैं तो यू बी कितना जाएगा टू एम जी, ठीक है, और यहाँ पर आ गया आपका थ्री बाय फोर एच, वो हाइट उसकी, ठीक है। तो एम से तो एम को कैंसिल कर लो, जी से जी को कैंसिल कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो ये एच है इससे ये एच कैंसिल हो जाएगा और ये टू है इससे टू टू जो फोर कैंसिल हो जाएगा, तो थ्री बाय टू है तो ये हो जाएगा आपका टू बाय थ्री। तो टू बाय थ्री आप देख लो कौन सा ऑप्शन है, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन ही है आपका टू बाय थ्री, तो फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला अप्लाई करना है सिंपली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्रुप ऑफ वेक्टर क्वांटिटीज। तो वेक्टर स्केलर क्वांटिटी आपको आनी चाहिए, आप physics आप स्टडी कर रहे हैं तो वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है और स्केलर क्वांटिटी क्या होती है। तो वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है, जिनमें कि मैग्नीट्यूड होता है, मैग्नीट्यूड लिखा हुआ है प्लस डायरेक्शन होती है, वो वेक्टर क्वांटिटी होती है। स्केलर क्या होती है, जिनमें कि ओनली मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है। तो चेक कर लो, यहाँ पर देखते हैं अपन, डिस्प्लेसमेंट क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, वेलोसिटी भी वेक्टर क्वांटिटी है, टाइम नहीं है। एरिया, एरिया डेंसिटी मास तो ये तो होगा ही नहीं, ठीक है। स्पीड, स्पीड भी नहीं होगा, स्पीड स्केलर क्वांटिटी आ गई। आपको वेक्टर ग्रुप निकालना है तो देखो वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है, एक्सेलरेशन वेक्टर क्वांटिटी है और फोर्स भी वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो फोर्थ वाला करेक्ट आंसर है। वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है, एक्सेलरेशन वेक्टर क्वांटिटी और फोर्स भी वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है, जिनमें मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन होता है। स्केलर क्वांटिटी क्या होती है, जिनमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है और सेंस ऑफ डायरेक्शन नहीं होता, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, the velocity time graph of object moving with uniform velocity. तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाना है आपको। तो देखो यूनिफॉर्म वेलोसिटी का मतलब क्या होता है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी का मतलब होता है कि वेलोसिटी जो है वो आपकी कांस्टेंट है ड्यूरिंग अ motion. ठीक है, अब मान लो कोई बॉडी है वो जीरो सेकंड से लेके फोर सेकंड तक वो motion कर रही है, वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी भी मान लेता हूँ मैं कि फोर मीटर पर सेकंड थी और फाइनल वेलोसिटी भी कितनी थी, फोर मीटर पर सेकंड थी। अब अगर मैं इसका ग्राफ प्लॉट करूँ, अब अगर मैं इसके लिए ग्राफ प्लॉट करूँ तो आप देखो तो ग्राफ में हमें क्या ध्यान रखना है कि भाई वेलोसिटी तो ये वाई एक्सिस पे वेलोसिटी आएगी, एक्स एक्सिस पर आपका टाइम आ जाएगा, ये टी टाइम आ गया, ये ओरिजिन आ गया। टाइम आपको लेना है यहाँ पर जीरो सेकंड से लेके और मान लो ये हो गया आपका T equal to four second, ठीक है, और वेलोसिटी आपकी ये रही, वेलोसिटी कितनी है, फोर मीटर पर सेकेंड है, ठीक है, तो वो जीरो पर भी फोर थी, जब टाइम जीरो था तब भी फोर थी, ठीक है, टाइम फोर हो गया जब भी वो फोर ही है। तो देखें तो अगर ग्राफ बनेगा तो कैसा बनेगा, इस तरीके की एक लाइन बन जाएगी। मान लो ये motion कैसे हो गया, ए से लेके बी तक, ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको। तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ अगर आप बनाते हैं किसके लिए कि जब ऑब्जेक्ट जो है वो यूनिफॉर्म motion कर रहा है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चल रहा है, तो इस तरीके का आपका ग्राफ बनेगा। तो इसका जो आंसर है वो कौन सा आएगा, फोर्थ वाला, फोर्थ इज करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the mass of a person on earth surface is sixty kilogram, then his mass on the moon. तो आपको ध्यान रखना है कि वेट तो चेंज होता है बट मास ऑब्जेक्ट का चेंज नहीं होता। तो जो मास उसका अर्थ पर है वही मास उसका मून पर भी होगा। तो इसका आंसर जो आएगा वो सिक्सटी किलोग्राम। तो ध्यान रहेगा ये कि वेट चेंज होता है बट मास जो है वो चेंज नहीं होता, मास वही रहेगा जो अर्थ पर था उसका। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, बहुत सिंपल है, सिक्सटी किलोग्राम। कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट बात करते हैं कि an object mass ten gram is moving with an acceleration of ten metre per second square, force acting on the object will be. तो चलो इसको चेक करते हैं। तो an object of mass ten gram, तो मास दिया हुआ है आपको यहाँ पर टेन ग्राम दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहला काम आपको करना है, इसको बदलना है टेन किलोग्राम में। तो जब आप इसको टेन किलोग्राम करोगे तो वन थाउजेंड का डिवाइड कर देना, पहला काम तो यही करना है इसमें। Moving with an acceleration of, तो एक्सेलरेशन दे रखी है उसके ten metre per second square उसकी एक्सेलरेशन है। आपसे पूछ रहा है फोर्स क्या होगा, तो फोर्स इज इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। तो मास जो है आपका टेन डिवाइड बाय वन थाउजेंड, ठीक है, और एक्सेलरेशन आपको दे रखी है टेन, तो टू जीरो टू जीरो रिमूव कर दो, ठीक है, तो ये आ गया आपका जीरो पॉइंट वन न्यूटन, ठीक है। तो इसमें बस आपसे ही चेक कर रहा है, आपको यूनिट चेक, यूनिट का ध्यान रखना है बस, इसमें और तो कुछ ऐसा है नहीं, ठीक है। दिक्कत हो देखो यूनिट चेंज करने में वो भी सिखा देता हूँ। देखो one kilogram is equal to क्या होता है, वन थाउज़ेंड ग्राम होता है। अब आपको ग्राम में बदलना था तो वन ग्राम को आप क्या लिख सकते हो, one divide by one thousand kilogram. तो यहाँ पर ये जो वन ग्राम था, इस ये जो ग्राम था, इस ग्राम की जगह मैंने क्या लिख दिया, one by one by one thousand kilogram. तो ऐसे यूनिट आप चेंज कर लिया करो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ गया, जीरो पॉइंट वन न्यूटन। इसमें आपको लेंस फॉर्मूला बताना है, तो लेंस फॉर्मूला पहले हम लिख लेते हैं। लेंस फॉर्मूला क्या होता है, one upon F is equal to one upon V minus one upon U. अब चेक करते जाओ एक एक करके, जैसे one upon F is equal to, ये तो गलत है, फर्स्ट वाला ही इसमें गलत है, ठीक है, बाकी देख लो आप आगे लिखा। अच्छा लेंस फॉर्मूला आपको करेक्ट लेंस फॉर्मूला इसमें बताना है, तो करेक्ट लेंस फॉर्मूला बहुत ईजी है, देख लो आप, one upon F is equal to one upon V minus one upon U, आपका आंसर क्या आ जाएगा, third, third is a right answer, one upon F is equal to one upon V minus one upon U, ये करेक्ट आंसर होगा इसमें, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आई थिंक हमने पहले भी सॉल्व किया हुआ है इस क्वेश्चन को। यहाँ पर फोकल लेंथ, फोकल लेंथ का मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। तो P is equal to क्या लगाओगे आप, hundred divide by F in centimetre. तो F अगर सेंटीमीटर में है, आंसर आपका डायोप्टर में आएगा, तो हंड्रेड और F देखो सेंटीमीटर में दे रखा है कि आपको फिफ्टी सेंटीमीटर है, तो ये फिफ्टी कर दो, फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड कर दो, तो आंसर आपका कितना आ जाएगा, टू डायोप्टर। तो इसका आंसर कितना आएगा आपका, टू डायोप्टर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में है रिलेशनशिप पूछी हुई है उन्होंने रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकल लेंथ के बीच में, ठीक है। रिलेशनशिप पूछी है रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकल लेंथ, तो ये होता है फोकल लेंथ को स्मॉल एफ से बताते हैं, small F is equal to R by two, तो ये यहाँ से लिख देता हूँ आर टू एफ, ठीक है। तो ये देख लो आप R is equal to two F, third वाला इसमें करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इस तरह से हमने क्वेश्चंस डिस्कस करें जो इस साल NTSE examination में आए हैं। तो आपने देखा होगा कि जो क्वेश्चंस है काफ़ी इजी क्वेश्चंस है। तो अगर आप रेगुलर जो आपका सिलेबस है, नाइन्थ का जो सिलेबस है और जो टेंथ का सिलेबस है उसको रेगुलरली स्टडी कर रहे हो तो आप बड़े इजीली आप इस NTSE exam में क्वालिफाई कर सकते हैं। जहाँ तक physics की बात है बहुत इजी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और NTSE examination से क्या-क्या फ़ायदे हैं, NTSE अगर आप क्वालिफाई कर जाते हो तो इससे क्या-क्या एडवांटेज है, इसका वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाया हुआ है और वो हमारे जो है यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल भी है, ठीक है। तो आपको अगर इससे हेल्प मिली है इस वीडियो से, आपको लगता है कि जो एक्सप्लेनेशन यहाँ पर करा है वो ठीक एक्सप्लेनेशन है, आपके लिए अच्छा है और आपको उससे कुछ सीखने को मिल रहा है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और सब्सक्राइब करने के बाद अगर इसमें कुछ कमियां हैं तो आप इसमें कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करें कि सर ये थोड़ा और आपको एक्सप्लेन करना चाहिए था या यहाँ पर आप इस तरह से आप इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, ठीक है। So thank you for watching this video. Okay, thanks.